कौन कमबख्त बर्दाश्त करने को पीता है? हम तो पीते हैं कि यहाँ पर बैठ सकें, तुम्हें देख सकें, तुम्हें बर्दाश्त कर सकें।
नमस्कार दोस्तों, आपका Family Doctor डॉक्टर एपी। अभी आपने क्लिप में देखा कैसे शाहरुख खान पारो पारो के पीछे दारू पीना चालू कर दिए और Depression में चले गए थे। पारो के लिए वो Depression में चले गए। उन्होंने सोचा कि मैं दारू का रास्ता अपनाऊंगा तो सब सही हो जाएगा। दोस्तों, रियल लाइफ में भी ऐसा ही है। लोगों को जब टेंशन आता है, लोगों को जब बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है तो दारू पीना चालू कर देते हैं। उनको लगता है हाँ दारू पीने से टेंशन चला जाएगा। दुख की बात तो यह है कि जब नींद की दवा के लिए हम डॉक्टर लोग कहते हैं कि आप नींद की गोली खाइए, तब पेशेंट कहेगा नहीं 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 नहीं, नींद की गोली की आदत लग जाएगी, आदत, हमको नींद का दवा का आदत नहीं लगाना है। घर वाले भी यही कहते हैं, अरे यार नींद की गोली का क्या साइड इफेक्ट है बताइए। दारू को और नींद की गोली को अगर आप कंपेयर करेंगे तो किसका साइड इफेक्ट ज्यादा है आप बताइए। दारू का साइड इफेक्ट है। दारू, दारू लीवर खत्म कर देगा, दारू से जान चली जाएगी, सबको पता है, सबको। लेकिन फिर भी दारू पिएंगे। गवर्नमेंट भी नींद की गोली बिना चिट्ठी के नहीं देंगे। और दारू की दुकान पे बिना चिट्ठी का दारू, जितना चाहिए उतना दारू। कैसा देश है और कैसा हमारा दुनिया है ये कि थोड़ा लॉजिक नहीं लगाते। मैं सोचा ये पिक्चर लाऊं क्योंकि देवदास पिक्चर बहुत फेमस थी, हिट थी, लोग बहुत खुश थे, वाह क्या एक्टिंग किया, वाह पारो के लिए उन्होंने अपनी जान भी दे दी दारू पीते पीते। क्या सिखाते हैं हम यंग जनरेशन को, उल्टा दारू पीने से Depression और बढ़ जाता है। दोस्तों एक्चुअली ये टॉपिक था Depression का, क्योंकि अगर कोई तुमको छोड़ के चला गया, अगर आप किसी को चाहते हैं, अगर वो आपको छोड़ के चला गया तो हम Depression में जा सकते हैं। बट हमको दारू का रास्ता नहीं अपनाना। नींद नहीं आ रही है, टेंशन बहुत है, तो दवाइयां लीजिए, डॉक्टर के पास जाइए, टेंशन की दवाइयां लीजिए, नींद की गोलियां खाइए, बिंदास खाइए, कुछ नहीं होगा। एक गोली खाने से, दो गोली खाने से कुछ नहीं होगा, अगर आपका किडनी नॉर्मल है तो बस। ये डॉक्टर आपका देख लेगा, Family Doctor रहेगा आपका, वो समझाएगा। अगर वो लिख के दे रहा है तो खाइए आप, बिंदास खाइए, अपना दिमाग मत लगाइए। अगर आपके घर में कोई है जो दारू पी रहा है तो याद रखिए, अगर आपको अभी बचना है उससे तो अभी आप डॉक्टर के पास जाइए और टेंशन की दवाइयां लीजिए, नींद की गोलियां लीजिए, वरना कंडीशन हो जाएगा देवदास जैसा।
फिर बस पछताते रहेंगे आप। बस दोस्तों यही मैसेज था, सोचिए समझिए। तब तक के लिए आपका Family Doctor आपसे विदा ले रहा है। नमस्कार।